केंद्र ग्रिह मंत्राले से दूसरे राज्यों में फसे मजदूरों, छात्रों, परेटकों और शधालों को वापस लाने की एडवाइजरी मिलने के बाद राज्य सरकार ने भी दूसरे राज्यों में फसे लोगों की वापसी की कवायत शुरू कर दी है सरकार की योजना लोगों को चरण बधध तरीके से सकुषल वापस लाने की है मुख्य सचे उतपल कुमार सेंगे कहा कि केंद्र ग्रीमन्त्रालय ने अन्य राज़ियों में फसे लोगों की सुरक्षित घर वापसी का जिम मास राज़ियों को सौंपा है केंदर का आदेश राहत भरा है उन्होंने कहा कि राज्य आपस में तैय करेंगी कि उनके यहां फसे नागरिकों को कैसे वापस लाय जा सकता है प्रदेश सरकार ने सभी राज्यों में फसे नागरिकों की सूची तयार करेगी उसके बाद उन राज्यों के साथ वारता कर आने जाने की ववस्था बनाई जाएगी इसके अलावा देहरदुन स्मार्ट सिटी की वेब साइट पर एक लिंक दिया गया है जिसमें प्रवासी लोग रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं उत्राखन में भी कई राज्यों के लोग फसे हुए हैं घर पहुचाने के बाद सभी को होम कॉरेंटीन या जरुवत पढ़ने पर जारी गारिडलाइन के अनुसार संस्थागत कॉरेंटीन भी क्या जाएगा मुख्य सचीव ने कहा कि प्रदेश सरकार ने अन्य राज्यों में फसे उत्राखन के लोगों की समस्याओं के समाधान के लिए नुडल अधिकारी तैकियों हैं सचीव परिवहन चालेश पगोली और आईजी कुम्भ मेला संजय गुंजयाल को जिम्मेदारी दी गई है हरिद्वार के जिलाधिकारी सीरव शंकर की अध्यक्षता में इस मामले की रण निती तयार की गई जिलाधिकारी सीरव शंकर ने बताया कि जिन प्रदेशों के लोग यहां लॉक्डाउन के चलते रोग दिये गए थे उनकी वापसी का इंतिजाम किया जा रहा है समंदित राजियों से समन्वे बना कर जल्द ही ऐसे लोगों की वापसी सुनिश्चित की जाएगी समंदित स्टेट से बनाने का प्रतिया चल रही है अभी कुछ जो है स्टेट से बाप भी हुआ है जैसे महराष्टरा है या उत्तर पुदेश है जहां से जो है लोग ज्यादा मात्रा में हैं उन लोगों से बात्चित किया है बस बंगल से बात्चित किया है तो जहां पर ये सहमती बन रही है वहां पर फिर सूचना शायर कर रहा है शायर करने के बाद जो है बसस कितने बसस वहां से आएगा और यहां से जाएगा इसका समन्वे अभी बनाने का परक्रिया चल रहा है